कारी सब कितना वक्त है मेरे लिए? जितना चाहिए. बाद में सवार जबाब की निशिस्त है? ने ने ने. बस पंखे के दर्मियान कोई ना है अब अप्दोल्ह अध्मद लिल्ह हमद वे वे हमद वे हो वे हमूद आबह फ्मूद अबद में अबद आबदा वास्ताइनु वो वोलमुनुमुलमुलमुला वनिमन्नसीरु भीदा लाशरीक लब वो इलाव़ा वाहिदा अहदा फर्दा समदा वाश्यूद अन सेड़ना वसनदना मुहम्मद अब्दू रसूलू नबिल्यूम्मा जल वमा घवा वमा यंतिक अनिल्हवा वसल्लाह वालेह वबारक वसल्म वाला आलिही वास्थाबिही वाजवादी सलातً दाइमा सल्मदा अमा बाद वाउद बिल्लही मिन श्यतान र्रजीम बिस्मिल्ह र्रह्मान र्रहीम वाबाद र्रह्मान ल्थीन यम्शून अला अर्द होना वझा घात्ब हो में ल्जाहिलोन वालू सलामा वाल्दीन येवीतुन लरभिहीम सज्जदददददद उकैमा वाल्दीन येव्यतुन रभन आदा उत जहनन इन अजाब हा कान घरामा इन्नहा साओत मुस्तकर्ण वमुकामा वकाल अल्लाव तबारक वता आला इतबियू मा उन्जिल इलैकुम मिन रबिकुम वला तबियू मिन दूनिही ऑुलिया ये मकसद है के दुनिया से जहालत दूर हो जाए कलाम उल्ला से मुमिन का दिल पुर नूर हो जाए जा इलागी जब तक मेरे जिसम में जा रहे तुझ पे सदके तरे महभूब पे कुर्बा मा रहे मैं रहूं या न रहूं पर दिल की है ये दुआ दीन अहमद और इस्जत कुरा रहे वाजिव लेहतराम सदर मजलिस हदरत मुहतरम कारी बशीर अमसाब आफिज़ अल्ला दीकर ओलामा तुलाबा मेरे एले तवीद भाईयों मेरी मुस्लिम माओं बेहनों बेटियों आज ये पच्चीसवी शव है और शवे गदर के इतवार से मुम्किना तीसरी रात है मुम्किन है यही रात हो क्योंकि अल्ला के रसूल ने इसे आखरी अश्रे की पांच रातों में तिलाश करने का हुक्म दिया और सहाबा इनी रातों में उसे तिलाश करते दौा है अल्ला हमें वो नसीब फर्माए लेकिन ये मिल भी जाए फैदा उनी लोगों को है जिनका अकीदा तोहीद पर रासिक है शिर्क से ताइब है उनकी बंदगी उनकी अबादत उसके रसूल के तरीके के मताबिक है विदात और खराफात से बचे हुए है तू तू इस रात को हासल करने पाने अबादत करने का कोई फैदा है वरना कोई फैदा है अगर एक अकीदा शिर्क भरा हुआ है अकीदे में और तोहीद पर मबनी नहीं है तो आदमी पूरा रमजान रोजे रखे रातों को कयाम करे तरावियां पढ़े खत्म पुरान करे रमजान में उम्रे पे चला जाए बैतुल्ला के हाज करे मस्जिद नवी की जियारत करे कोई फैदा नहीं जब तक दो बातें आपके दिल और दिमाग में ना बैटे है कि इस दुनिया में इस कैनात में राज अल्लह का हो और रिवाज मुहम्मद रुसुल्या सल्ण लाह सल्दाए लेग सल्दा का हो तब तक कोई फैदा नहीं है गुरान मजीद की जो आयत करीमा मैंने आपके सामने तिलावत की है उसमें अपने नेक बंदों का खिर करता है उनके कुछ औसाफ बताता है और ये जो रमजान का महीना है ये हमें नेक बनाने के लिए ताके हम नेक बन जाएं हमारी बुरी आदते हम से चूट जाएं अल्ला को हम मना लें अल्ला को राजी कर लें और अल्ला को खुश करके इस रमजान को रुखसत करें ताके इस रमजान के आने का जो मकसद है वो हमें आसे चूंके अगर रमजान हमसे नराज चला गया और हमने बस एद के कपड़े बनवा लिये और एद वाले दिन शीर खूर्मा या सेवी या खा ली और रमजान ऐसे रूट के चला गया हमने कुछ नहीं कमाया बने रोजे रखे भूके और प्यासे रहे रातों को जागे तो बस जागते ही रहे कमाया कुछ नहीं वो बिल्कुल ऐसे है जैसे आदमी रुजाना दुकान पे जाए खूल के बैटे बिकरी ना हो बिकरी ना हो तो फिर वो पीर फकीर के चकर में पढ़के लोगों से मश्वरा करता है बैं क्या करूँ वो कहते हैं बस तेरी ना दुकान पे बंदिश है या तो दुकान बदल दे या कारोबार बदल दे ये बंदिश वालों ने भी ऐसा चकर डाला है अच्छे खासे दीनदार लोग वो बंदिश के चकर में भंसे बच्ची के रिष्टे में आते बंदिश है कारोबार में होता बंदिश है नौकरी नी लगती बंदिश है नौकरी लगती है फिर छूट जाती है बंदिश है अब आप सोचें यह इतना खतरनाक अकीदा है यह बंदिश वाला, इतना खतरनाक आप कहेंगे हम तो एले तोहीद हैं अहल अदीज हैं हमें शिर्क से क्या लेना देना है, लेना देना है मौलवी ऐसे नहीं दाव लगा के जाता है जब वो कहता है बंदेश है इसके बार्मी ये हैं कि किसी ने तावीज करा के आपके ये काम रुकवा दिये नौ्जूबिल्ला अल्ला ताला तो आपकी दुकान चलाना चाहता था तावीज वाले ने तावीज करके रुकवा दिया अल्ला आपके बच्चों के रिष्टे कराना चाहता था तावीज वाले ने तावीज करके रुकवा दिया अल्ला तावीज वाले आपको रोजगार देना चाहता था तावीज वाले ने तावीज करके रुखवा दिया तो मुझे बताईए जरा अपने अकीदे और जवीर को टटोल कर कि नौज बिल्ला में जाले कौन जीता और कौन हराम कौन जीता मौलवी या रब मौलवी जीता तो आपकी तोई किदर गए किदर गए आपकी तोई आप लोगों को तो बुरा भला कहते हैं ये ऐस उसे मांगते हैं ऐस उनके पीछे जाते हैं जो इनको कुछ नहीं दे सकते तो रब को कमजोर तो आपने भी कर दिया ना कहां गई तोईद आपके और जो हमें तोहीर सिखलाने वाले हैं मुहम्मद र्रसूल्लाव सल्लाव अलिह वसल्म कभी आप उन से भी तो पूछे हैं इस बारे में उन का क्या आकिता है अगर तू किसी को कुछ देने पर आए तो दुनिया की कोई ताकत उसे रोक नहीं सकती और अगर तू रोकने पर आए तो दुनिया की कोई ताकत उसे दे नहीं सकती आपने सारे का सारा मुआमला पीरों फकीरों और मौल्मियों पे छोड़ दिया ये बोतले पढ़के देंगे तो काम चलेगा धागे पढ़के देंगे तो काम चलेगा नमक पढ़के देंगे तो भैंस दूद देगी चारे पे फूँक मारके देंगे तो गाए बच्चरा देगी सारे के सारे मौमले तुम लोगों नहीं नहीं के उपर डाल दिये अल्ला रब लालमीन कहता ये सब मेरे दस्ते कुद्रत में है मेरे कबजे में है आपके तकाफ का कोई फैदा नहीं जब तक आपके अकीदे में तोहीद कमजोर मौजूद है कोई फैदा नहीं रोजे का कोई फैदा नहीं उम्रे का कोई फैदा नहीं हाज का कोई फैदा नहीं किसी भी बंदगी का रब लालमीन के आँख कोई फैदा नहीं अगर बंदगी में शिर्क मुजूसjem मौजूदृ है अगर बंदगी में शिर्क मौजूद है वमवाहु नार दोज़क को फर्द कर दिया ऐसा आकिदा रखने वाला कभी जन्नत में जा ही नहीं सकता और कभी दोज़क से बच ही नहीं सकता फिर आप यह कीदे दिल में लिए फिरते हैं एक दोस्त मुझे मिले कहने लगेगी कारे साथ आप की दोस्ती का में क्या फैदा? बैने क्या आपको क्या फैदा चाहिए? बोले मैं अभी अभी उसरफ मैं मन्जूर करू नहीं जाने तो लेसाहन में होता था कहने लगे मैं अभी अभी एक साथ से मिलकर आ रहा हूं उसको मैंने अपनी तभीयत दिखाई, उसने मुझे देखा, कुछ पढ़ा, कुछ दमद किया और उसके बाद कहने लगा की तेरे उपर सत्रह जिन हैं और वो सत्रह के सत्रह अफगानी सत्रा जिन हैं और वो सत्रा अफगानी मैंने क्या फिर बोले मैंने कहा यह आप कैसे निकने में बोले चानीस हजार रुपिया लगेगा मुझे कई रातें बैठ कर पढ़ना पढ़ेगा चुकर अफगानी जिन जो है बड़े जिदी होते हैं ऐसे असानी से नहीं जाते मुझे बहुत रियासत कर्मी पढ़े दी इसके लिए 40,000 रुपिया लगेगा मैंने क्या फिर बोले मैंने 25,000 में सौदा किया उससे 25,000 मैं उसको दे कर आया हूँ उसने का एक हफ़ता मैं दा पढ़ूँगा तो इन्शालला कहने लगा वो कह रहा है अभी 10 बाकी है 7 चले गए मैंने क्या मैंने कहता था ये 40,000 पूरे पर एक है तो बोले फिर आप की दोस्ती का क्या फैदा है वो 10 जिन आप उतार दे वो 10 दिन आप उतार दे 10 जो जिन चड़े वे अफगानी मैंने क्या मैं कहां से उतार दे मुझे तो आप के कोई जिन चड़ा हुआ नजर नहीं आ रहा है लोगों ने अपने जहनों ने ऐसी बातें बिटा लिए और ये जितने तावीज फरोश हैं ये लोगों के जहन खराब करते हैं और उनके जहन में माइड में ये बात डालते हैं और उनको नक्सियाती मरीज बना देते हैं फिर पहले अबा को होते हैं फिर अमा को हो जाते हैं फिर बच्चों को हो जाते हैं इसी तरह सारा खांदान जिनात का मरीज हो जाता है आखर वो मकान बेच के वहां से बाग जाते है फिर उसका मकान कोई लेता नहीं है लोग कहते हैं यहां जिन है पहला खांदान भी यहां से मरीज होके निकला है वो भूत बंगला कहलाता है कोई उस गर को नहीं लेता है अजीव लोगों का निजाम है डुमों के आलात है मुझे इसलामबाद से एक दोस्त का फून आया कहने लगे कि जी कर साब हमारी बच्ची बिमार है और किसी ने कहा उस पर आसेग का असर है अब आप कराची में हैं तो फून पे दम करते हैं मैंने का जी मैं फून मों पे दम नहीं करता मैं कोई पीर तोड़ी हूँ जो फून में मारूंगा तो पूरे इसलामबाद के जिल्म भाग जाएंगे ऐसा तो नहीं होता है कहने लगे आप मुझे इसलामबाद के किसी दोस्त का नंबर दे दे जो ये काम करता मैंने उन्हें समझाने की बहुत कोशिश की कि ये ऐसा कुई चक्कर नहीं है ये नफसियाती मर्ज है वैसे आप आफरी दोस्त उतने पढ़के आयत उल्कुर्शी पढ़के अदब बास रबनास ये पढ़के आप बच्ची पर दम करें आपकी बेटी है आप उस पर दम करें और किसी नफसियाती डॉक्टर को आप दिखाएं लेकिन वो किसी ने जहन में डाल लिया था माराल मैंने एक साथी का वहाँ नमबर दिया उन्होंने बुलवाया घर पे और वो कुछ अरसे तक दम करते रहे कुछ रसे बात मैंने ऐसे फून किया खेरीсть मालूम करने के लिए मैंने का अभी बताओ वो वो जिन्मिन का क्या मौामला है जिन छोड़ गिया के नहीं कहने लगे जिन तो छोड़ गिया बाशाल आमिल नहीं छोड़ रहा जिन तो छोड़ गिया है पिर आपको डंडे मार कि उनको निकालना पर जाए ये कभी खुछ से निकलते ही नहीं यही मौामला जिन निकालने वाले का कभी भी निकलेगा और लोग ऐसे अभी खत्म की रात आने वाली है किसी के हाँ 27 को किसी के हाँ 28 को किसी के हाँ 29 को गुरान मजीद के खतम होते हैं हाफ़िश ये फारव जो सुनाता है गुरान खतम करेगा कई मस्जदों में माने देखा है अहल खिस मस्जदों में कई चब उूँपर माने देखा है दोनों तरफ मुसल्ले के बोतले रक्यों वी जाती है ऑर पानी की, डखने कुले वह रखे हुए होते जब हाफ़ साफ दाएटर फन पेड़ेगा तो उसमें फूंक हमार देगा लगे लगई बोत तर प्चास रुपय की सो रुपय की रास्ते में बेचते में पीते मी रहे अब वो जितनी यकीन मानी है, जितनी मौलवियों को बिमारी होती है, जितनी, आजकर तो मौलवियों को जयातार शूगर ही होती है, चूगर होती है, जोरों का दर्ब होता है, और इस तरह की तक्रीफे होती है, वो जब तू तू करके सारी बोतलों में लाँता है, जो पीता ह मौली की सारी बिमारियों से कुला दे सारी बिमारियों से कुला अल्ला की रसूल सल्लाइब ने मरीज पर दम किया कभी बोतल पढ़के नी दी कभी धागा पढ़के नहीं दिया कभी नमक पढ़के चीनी पढ़के कुछ पढ़के नहीं अजीब लोगों के जहन है अजीब लोगों के ख्यालात है मेरे भाईयों इस जहालत से बाहर आई इस जहालत से बाहर आई अल्ला ने इंसान को सबसे अश्रफ बना है फरिश्टे को आपके आगे जुका दिया है इससे बड़ी अजमत आपके और क्या हो और आप जिन्नों से ओए जिन्न क्या है ये शैतान ही तो है आप गोया शैतान को अपने उपर सवार कर लेते हैं फिर उन से डरते बिरते हैं फिरमाया वा इबादु रर्रह्मा लिल्दीन यम्शूना अला अरद हवूना अल्ला के नेक बंदों की अलामत ये है अल्ला के नेक बंदे अबादु रर्रह्मान रह्मान के नेक बंदे यम्शूना अला अरद हवूना वो जमी पर चलते हैं तो दबे पाउं अकड कर नहीं चलते सीना तान के नहीं चलते सहाबा बयान करते हैं अल्ला के रसूल जब कभी चला करते थे सीधी जमीन पर भी आप इस तरह चला करते थे गोयाप चड़ाई से नीचे की तरफ आ रहे हैं तेज तेज कदम उठाते गरदन आगे की तरफ जुकी होती नहायत आजी से आप चला करते थे मतकब्रा ना चाल कभी ना चला करते थे और जब कभी जोहला से पाला पड़ जाए उनकी जहालत की बातों में उलजते नहीं बलके उलजी गुतियों को हमेशा सुलजाया करते हैं कभी उनसे उलजते नहीं उनकी बुरी बात का भी जवाब भली बात से देते हैं उनकी बद्दुआउं का जवाब भी दुआउं से देते हैं अल्ला के अभीम को लोग उपपछर मारते हैं तायफ में आपको लूलिहान करते हैं आपका साथ य आप से दर्खास करता है आपको रसूलिपगत्व ने आपको बहुत सताया है लूलिहान कर दिया है आप इनके लिए बद दौा कीजीए रब अलमीन इनको तैस नैस कर दे रहमति आलम ने हाथ उठाए हजरत जैस समझते हैं कि शायद अल्ला के रसूल ने मेरी दर्खास को कुभूल करते हुए आपने बद्दौा के लिए हाथ उठा लिए लेकिन रहमति आलम ने दौा के लिए हाथ उठाए जिबरील भी आते हैं अल्ला के रसूल अल्ला रब लालमीन फर्माता है अगर आप चाहें तो मैं ताइफ के दोनों पहाड़ों को आपस में मिला दूँ और बीच की अबादी को चक्की की तरे इनको पीस के रख दू अल्ला के अभीव ने फर्माया एल्हूला रालमीन जिस तरह तू इनको दो पहाड़ों के दरमियान पीसने पर चादिर है तू इनके दिनों को भी तो प्पेरने पर चादिर है अल्ला हुमादीकौ। फइन्झम ला यालमून इनको हिदायत अता फर्मा ये मुझे पत्तर इसन्ये मारते हैं ये नई जानते के मैं कौन हूँ ये नई जानते के मैं इनका कितना खैर खाहू ये नई जानते के मैं इनके लिए कितना तरपता हूँ के ये दोज़क की आग से बच जाएं जन्नत में दाखला इनके लिए मुम्किन हो सके ये मेरी उस मुहबत और हमदर्दी से ये लोग वाकिफ नहीं मेरी कदर और मंजर से वाकिफ नहीं आज उस दुआ का नतीजा है ताइफ को देखिए मुसल्मान बसते हैं अल्ला के आगे जुकने वाले बसते हैं शिर्क ना करने वाले बसते हैं रहमत आलम की उस दुआ का नतीजा है आप भी लोगों के दिल अल्ला रब लालमीन से दुआ करके रबों लोगों के दिल फेरने की कोशिश किया कीजिए उन से उल जाना कीजिए दुआएं किया कीजिए अखलाग पेश कीजिए रहमत आलम ने जितनी भी दावतें दी बड़े बड़े लोग आपके सामने आ करके सर निगू हो गए आपकी तलवार की वज़ा से नहीं आपके अखलाग की मिठास की वज़ा से एले अदीस उपने अंदर से रूखा पन खतम कीजिए अखलाग पैदा कीजिए मुहबच पैदा कीजिए वो जर्फ दुनिया में कोई लाके तो दिखाए अल्ला के हभी मस्जिद में तश्रीव फर्मा है एक शक्सा करके कहता है क्या आपका नाम मुहम्म्मद है आप फर्माते हैं मेरा नाम मुहम्म्मद है सल्लालाह अल्यु आई वसल्म वाकी आप अल्ला के रसूल है आप फर्माते हैं वाकी मैं अल्ला के रसूल हूँ वो फिर कहता है क्या आप कसम का करके कहते हैं कि आप अल्ला के रसूल है आप फर्माते हैं मैं कसम का कर कहता हूँ मैं अल्ला के रसूल हूँ आपने एक मर्तबा भी गुसा नहीं फर्माया एक मर्तबा भी आप मस्जिद में तश्रीव फर्मा है एक बदू एक दिहाती मस्जिद में दाकिल हो जाता है उटनी पर सवार है उटनी को मस्जिद के सहन में बिठाता है मस्जिद के सेहन के कोने में पिशाब करने बैड जाता है सहाबा उसे मारने के लिए दोड़ते है रहमत आलम ने उनको रोका और रोक करके का कि तुम अल्ला रबुलालमीन की तरफ से दुनिया के लिए रहमत बना कर भेजे गए हो जहमत बना कर नहीं भेजे गए उसे पिशाब करने दो जब वो फारिग हो गया आग की तरफ आया आपने उसे समझाया और कहा कि ये मस्जिदें पाकिजा जगे हैं अल्ला की बंदगी के लिए रबादत के लिए पुरान की तिलावत के लिए जिकरजगार के लिए ये बजजदें इसलिए बनाई जाती हैं बौलो बराज के लिए नहीं बनाई जाती आपने पानी मंगवाया उसके पिशाब पर आपने पानी बहा के उसे सहन से बाहर निकाल लिया वो शक्स उठता है दुआ करता है रबुलालमीन से आई इलाहुलालमीन मुझ पे रह्म फर्बा मुहम्मद सल्लाला सल्म पे रह्म फर्मा और फिर हमारे बाद किसी पर रह्म ना फर्मा अल्ला के रसूल ने फर्माया अल्ला की रहमद जो इतनी बड़ी वसी है इतनी बड़ी बसी रहमत को तू इतना महदूद करता है सिर्फ दो बंदों के लिए वो कहता है अल्ला के रसूल मेरी चान तो सिर्फ आपने बचाई है ये तो मारने के लिए दोड़े हैं अल्ला के रसूल के अखलाग को देखकर वो शख्स मुस्लमान होता है अप मस्जिद में तश्रीम फर्मा है मस्जिद सहाबा एकिराम से खिचा कच भरी हुई है एक नोजवान मजमे में से खड़ा होता है मजमे में कड़े होकर अल्ला के रसूल से कहता है आपकी सारी बाते मुझे मन्जूर है नमाज भी पढ़ूँगा रोजे भी रखूँगा सारी की सारी आपकी फर्मा बरदारी मैं करूँगा सिर्फ एक बात की अजाज़त दीजिए मुझे जिना की बड़ी लत है मैं इसे नहीं चोड़ सकता मुझे सिर्फ जिना की अजाज़त दीजिए बाकी सारी पाबंदिया निम्टाऊंगा मस्जिद नवी के अंदर अल्ला के रसूल से सहाबा किराम की मौजूदगी में जिना की अजाज़त मांगता है सहाबा कोई उसे कमीज पकेड़ कर नीचे की तरफ खेंचते हैं बिठाने की कोशिश करते हैं अल्ला के रसूल फरमाते हैं नहीं नहीं इसे बिठाने की कोशिश न करो मेरे पास आने दो कुछ वो चला कुछ अल्ला के रसूल चल कर की उसके पास गए जैसे दुनिया में आपने किसी कलेने के ये मनजर देखा होगा मरीज कतार में बैठे होते हैं अपनी बारी के इंतजार में टोकन उनके पास होता है बाज दफ़ा चानक स्ट्रेचर पर एक ऐसा मरीज आता है डाक्टर दूर से उसकी कंडिशन को देखता है कि ये सीरियस मरीज है फोरन अपनी सीर छोड़कर कुर्सी छोड़कर उसके पास जाता है उसको पहले देखता है टोकन वानों को बाद में देखता है रसुल आपनी सीरियस है आपने उसके कंडिशन के पे हाथ रखा जिस तरह डाक्टर नमस पे हाथ रखता है उसकी बिमारी को चेक करने के लिए रहमत आलम ने उसके कंडिशन पे हाथ रखा थोड़ा थोड़ा कमर की तरफ ऐसे हाथ को फेरा अल्लह रब लालमी से दुआ भी करते रहे उससे सवाल किया हमारे हाँ जो तरीके कार होता है ना वो होता है फत्वे बाजी का फत्वे बाजी जहन साजी ने फत्वे बाजी कोई पता नहीं उसने ये काम क्यूं किया उससे पूछेंगे भी नहीं फत्वा जड़ दें ये तो ऐसा है ये तो वैसा है ये तो वैसा है देखिए वो शख्स मस्जद नवी में अल्लह के रसूल से जिना की इजास्त मांगता है इससे बड़ा बुरा और कौन होगा अगर उस जवाने में हमारे ज़माने के लोग बैठे होते तो फोरां पता ही कितने फत्वे जड़ चुके होते और कितनी मार मार चुके होते अल्लह के रसूल ने उससे सवाल किया क्या अगर यही इजाज़त जो तू मुझसे मांगता है अगर यही इजाज़त कोई और श्खस मुझसे तेरी मां, बें, बेटी, पूपी, खाला आपने महरब रिश्टों के नाम घिरवाए अगर उसके लिये यही इजाज़त कोई मुझसे मांगे तो तेरा क्या तास्र होगा क्या तू इजाज़त देगा उसने कह लाव अल्लाह या रसूल अल्लाह अल्लाह के रसूल ऐसा कभी नहीं हो सकता मैं ये कभी अजाज़त नहीं दे सकता मेरी गहरत गवारा नहीं करता तीर बिल्कुल निशाने पे लगा पहले जेहन साजी तो करो ना फत्वा तो एहल अदिसों की जुबान की नोग पे रखा हुआ होता है हर वक्त पहले जेहन साजी करो उसने का नहीं है रसूलनलाई यह यह मैं कभी बरदाशता ही कर सी आपने फरमाया फिर जिसके लिए तू इजाज़त बांगता है वो भी तो किसी की बेहन होगी किसी की बेटी होगी किसी की माँ होगी किसी की खाला या पूपी होगी फिर अल्लह के रसूल ने वही खड़े खड़े उसको तीन दुआइं दे तीन दुआइं दे मुल्वी दौाइं देता है? नहीं देता है अपने तुलबा से उसे पिटवा के धक्य दे के मस्ज़ से बाहर मिटा अल्लह के रसूल ने उसे खड़े होकर दौाइं दे दौाओं से दिल बदलते हैं जहन बदलते है दौा तो मुमिन का हत्यार है अद्दिआओ सिलाव unm open अद्दिआओ मुخ ul Ibadah अद्दिआओ हुल Ibadah दौा अबादत का मख्थ है दौा ही तो असल अबादत है दौा मुमिन का हत्यार है एक तो मसीबत ही हमने दौा मांगनी चोड़ दी ऐलेलीस होता ही है जो नहिए जो दौा ना मांगे गलत मतलब निकालते मन्फी पहड़ू निकालते अगर कोई आपको नसीयत करते हुए कह दे कि आप अगर फजर की नमाज और इशा की नमाज ये दो नमाजें पढ़ते हो बीच में जोहर असर मगर्ब ये नहीं पढ़ते हो तो आपको इन दो के पढ़ने का कोई फैदा नहीं है आप पूरी पांचू पढ़ा करें इन दो के पढ़ने का कोई फैदा नहीं इसलिए कि पांच नमाजों का एक सेट है जैसे एक जग और छे गिलास एक चैनक और छे कप ये सेट है और जब बच्चा एक कब तोड़ देता है तो बेगम बड़ी गुस्षे होती है कि मेरी अम्मा की निशानी थी मेरा सेट खराब कर दे मेरा सेट खराब कर दे कब तो और मिल जाएंगे लेकिन सेट खराब हो ये पांच नमाजों का एक सेट है इसमें से एक तूटे दो तूटे सेट खराब वो सेट ने तो जब आलिम ये समझाता है तो आगे मन्फी जहन वाला ये सोचता है ठीक है जी अगर दो पढ़ने का कुल फैदा नहीं तो कल से ये भी नहीं पढ़ने हालाएं के ये भी तो सोचा जा सकता था जा ना के चलो अगर दो का फैदा नहीं है तो मैं पांच पढ़ने ताके इस दो का भी फैदा हो और बाकी भी पूरी हो जाए हमेशा मन्फी सोचता है अल्ला के रसूल ने उसे दूआ दी फरमाया अल्लाहुम अल्लाहुम अग्फिर जंबहू तोहिर ऐसुन है तीन दूआ रहमत आलम सल लग योस लॉब वस्वे ने उसके कंदे पर हात रख कर दी अईल्लाह इसके गुनाहों को माब फरमा दे तोहिर आदी इसके दिल को पाक कर दे आहसिन फर्यव इसकी आपरों की हिफादत फरमा ले सहाबा बयान करते हैं कि उस दिन के बाद हमने सारी जिन्दगी जब तक भी वो जिन्दा रहा हमने उसको देखा जब भी रास्ता चलता था जब भी घर से बाहर निकलता था किसी गुना में घिरना तो दूर की बात है हमने कभी उसे नजर उपर उठा कर भी नहीं देखा सारी की सारी जिन्दगी नजरें नीचे जुगा करके चलता रहा अल्ला के रसूल की दुआउं का भी असर हो गया आपकी जहन साजी का भी असर हो गया एले अदीसों दुनिया के सामने अपना अखलाग पेश कीजिए अपना किरदार पेश कीजिए महबच पेश कीजिए जिस रसूल के मानने वाले हो वो पेगंबर दुनिया में महबच बांडता है नफ्रते नहीं बांडता प्यार बांडता है दुश्वनिया नहीं बांडता हमारी तो आपस में नहीं बनती ना मुहब्बत का पता होता है कि कब हो गई ना तूटने का पता होता है कि कब तूट गई ये तो फिर मुहब्बत तो ना ना गई तो पिर शीशे का गिलास हुआ बच्चे ने जमी पे पठखा हो चटक करके तूट गे मेरे भाई जो दिल तोड़ना होता है जो दिल तोड़ना होता है कहते हैं न कि आईना तोट भी जाए तो कोई बात नहीं दिल न तोटे के ये बिक्ता नहीं बजा रूँगे जो दिल तोड़ना है ना हाँ अगर आपने अपना अखलाप अपनी महबब अपना खलूस अपनी दौाएं सब कुछ कर डाली और हिदायत उसके नसीब में नहीं है और वो नराज होता है दुश्मनी बे उतराता है ठीक है उसका नसीब है आप अपनी तरफ से कोशिश करें अल्ला के रसूल को देखो अपने चच्चा अबू तालिब के लिए बिल्कुल आखरी वक्त है उस वक्त भी आप कह रहे हैं आप कन्मा पड़ें और ये भी कह रहे हैं कि चलो आपको इन लोगों का डर है ना शरम आ रही है ना कि मक्य की औरते क्या कहेंगी मेरे कान में पढ़ें लेकिन हिदायत नसीब में नहीं थी नहीं पढ़ा हिदायत नसीब में नहीं थी नहीं पढ़ा लेकिन आपने कोशिश की आखिर वक्त है हर तरह से आपने सीरत की किताबों में पढ़ा होगा कि रहमति आलम आए एक बुड़िया कोई गट्री लेकर खड़ी हुई है उससे गोया वो उठाई नहीं जा रहे वजनी है तोड़ी ज्यादा और वो बुड़ी भी है अब आपने पूछा मा कहा जाना है कहा वेटा ये फलाँ जो बस्ती है मदीने से कुछ फासले पर बताई वहां जाना है मा मैं छोड़ दूँ आपको गट्री उठा ले आप सल्लादा सल्लम ने उसकी गट्री उठा ले चलते जा रहे हैं और बातें करते जा रहे है अच्छा मा आप क्यों मदीने से क्यों जा रही है का बेटा क्या बताऊँ एक शक्स आया है वो जो मुहम्मद नामी शक्स है वो सब को लड़वा रहा है बाप बेटे के रिष्टे खत्म हो गया है बाप दादा का दीन चूट गया है लोग आपस में लड़ रहे है वो तो को लौज बिला ऐसा शक्स आया है मैं उसी के शर्व से बचने के लिए मैं मदीना चोड़कर फुला मौले में जा रही है आप सुनते रहे हैं एक दफ़ा भी उसका दिल दुखाने के लिए ये नहीं कहा कि तू जिस से जिसके शर्व से बचने के लिए घर चोड़के इलाका चोड़के जा रही हो मैं वही मौम्मद हूँ और गठ्ड़ी फैल कर कहा हो कि दफ़ा हो खुदी उठा रहे हम तेरी गठ्ड़ियां उठाते पिर रहे हैं और तू हमें गालियां देती आप एक तफ़ा भी नहीं दे जब उसकी बस्ती में पहुँच गए गठ्ड़ी उतार के रख दी सलाम करके वापस आने लगे तो उसने कहा बेटा कितने अच्छे हो काश वो मुहम्मद भी ऐसा होता अब आप ने कहा अमा मैं वही मुहम्मद है जिसके डर से तूने वो मदीना चोड़ा है फिर वो रह सकती थी कि वो इसलाम कुबूल न करे लिए कैसे रह सकती समावा बिन उसाल रजी लाह ताला नो को देखो बाद शाहों वाले ठाट बाट आपको कतल करने के इरादे से आया है मदीने में दाखिल हो गया है आपको डूंडता फिरता है सहाबा किराम में C.I.D. वालों ने उनको पकड़ लिए पकड़ कर रसूल उल्ला सलम के पास ले आया है अल्ला के रसूल जेल खाना भी है तर्बियत गाव भी है सफारत खाना भी है बड़े बड़े सोफरा आते हैं मुलाकात भी होती है और सुफ़ा की दर्सगा भी है दुनिया की सबसे पहली रेजिडेंशल यूनिवस्टी भी है वो अबादत की जगा भी है मिंबर भी है आप फैसले भी वहां करते है गोया सुप्रीम कोर्ट की अदालत भी वो है मस्जिद का एक मकाम है जो इसलाम ने इसको दिया है हम तो बस यहीं समझ लिया है कि बस नमाज पढ़ीगे उसके बाद मस्जिद को ताला लग जाएगा या किसी को पिशाब जोर करेगा तो माले से पुचेगा यहां कोई मस्जिद है वो पुचेगा क्यों जो पिशाब करना है मस्जिद है आप इस मकसद के लिए रहेगी पिशाब करने के लिए नमाज पढ़ने के लिए नी पिशाब करने के लिए रहेगी आपने बनवा दिया पिलर के साह बनदर सिर्फ उसे काना खिलाने के लिए चोड़ते हैं बॉलो बरास के लिए चोड़ते हैं अगर मेरे साथ मिहरबानी करोगे तो मेरी कौम आपके साथ महरबानी करेगी और अगर मेरे साथ कुछ बुरा सुलूप करोगे तो मेरे बदला लेने वाले पीचे हैं यानि डरावारा नहीं यानि वो जो गर्दन का सरीया है न वो अभी तक निकला नहीं तीन दिन तक बंधा रहा तीन दिन गुजरने के बाद आपने पूछा उसने वोही जवाब दिया अगर महरबानी करोगे तो हमारी कौम आपके साथ महरबानी करेगी और अगर किसी किसम की आपने हमारे साथ सक्भी की तो मेरी कौम बदला लेना जानती है अपना जानी दुश्मन है अपना जानी दुश्मन है फिरसोल ने उसे छोड़ दी मस्जित के बाहर गिया गुसल किया वापस आया समामाद क्या बात है वापस क्यूं आया कहा अब ये आद्म लेकर आया हम कि अब महुत आयगी तो वो भी आपके कदमों ने आए ये किस चीज़ ने उसकी गर्दन से सरिया निकाला तलवार में नहीं आपके अखलाव नहीं आपके प्यार नहीं आपकी दावत इतना प्हेलेगी ये इस जैसी चार मस्जदें भी यहाँ इकटी हो जाएं भी कमपड़ी इतनी दावत प्हेलेगी इन्शाद में महबत की जरूरत है प्यार की जरूरत है अखलाग की जरूरत है मैं ये नहीं कहता कि आप हर किसी को शर्बत पिलादे रहो रूफजा पिलाओ नहीं आप मिलते वक्त चेहरे पर मस्कराहत ले आओ पिशानी के बल खतम कर दो आपने फर्माया किसी मुस्लमान भाई को मिलते वक्त चेहरे पर मस्कराहत ले आना ये भी सद्का है अरे आपके पास पैसे नहीं है तो ये तो मुफ्त का सद्का है ना ये मुफ्त के सद्के तो कर के देखो वैदा खातबहुमुल जाहिलून कालू सलामा जब भी जो अला से मुखातब होते हैं सलामती की बात करते हैं कभी गाली का जवाब गाली से नहीं देते वल्लदीन यबीतून लिरबिहिम सुजदं वक्यामा और इनकी रातें देखो रब लालमीन के हुदूर जागते गुदर जाती हैं कभी ग्याम में कभी रुकू में कभी सजदे में रातें इनकी रब लालमीन के हुदूर सर्बा सुजूद हो करके गुदर जाती हैं सुजदं वक्यामा कभी कियाम की हालत में कभी सजदे की हालत में अपनी रातें गुजारते हैं अरे सजदे तो हम भी करते हैं कियाम तो हम भी करते हैं लेकिन हमारे कियाम का हमारे सजदों का हमें सिला क्यों नहीं मिलता कितने लोग ऐसे हैं जिनों ने अपने दिलों के अंदर पीर फकीर मलंग के बुत सजाए हुए हैं उनकी अकीदत के बुत दिलों में रखे हैं कहते हमने तेरे मिलने की तरकीब ये सोची है दिल में ही बना लेंगे छोटा सा सनम खाना दिल के आईना में है तस्वीर यार जब जरा गर्दन जुकाई देख ली इकवाल कहता है कभी सर बसजदा हुआ जो मैं तो जमी से आने लगी सदा तेरा दिल तो है सनम आशना तुझे क्या मिलेगा नमाज में अरे नमाज में बुत्व की अकीदत रखकर कभी कुछ हासिल नहीं होता मदीने में भी जाकर के कितने लोग ऐसे हैं मदीने में जाने के बाद भी सफ में या नमाज पढ़ने के लिए ऐसी जगा ढूंडते हैं जहां रोजा सामने हो मैंने खुद लड़ते हुए देखा लोगों को यहां मैं कड़ा हूंगा रोजा सामने हो मकसद क्या होता है कि जब मैं सजदा करूँ तो कबर नवी सल्ले लोगों मेरे सामने हो यह अकीदत के बुत जब दिल में रखकर सजदे करोगे अकबाल फिर एक बात करता है आग के जमीर को जंजोड कर एक सवाल करता है पालता है बीजी को मटी की तारीखी में कौन बोलो ना लिकना हो सुसैटी बालो कौन अल्ला ही पालता है बीजी को मट्टी की तारीकी में कौन और कौन दरियाओं की मौजूं से उठाता है सहाब कौन कराची वालो बताओ तो सही कौन कौन लाया खेच कर पच्छम से बादे साजगार खाक ये किस की है किसका है ये लूरे आफटाओ किसका किसने भर दी मोतियों से खोश आए गंदम की जेब किसने सिखलाई है मौसमों को खुए इनकलाओ किसने ये आसमा के दामन में बादलों के रवादवा काफले जिन में गर्मी भी है जिन में सर्दी भी है जिन में पानी भी है जिन में आग भी है दुनिया की किसी ताकत से कहिए दोनों मुतजाद चीजें आग और पानी जमा करके दिखाए ये किसने जमा कर दी यहां हम दुनिया में देखते हैं कहीं नकल मरकद की चाओं में सजदे कहीं मरने वाले के पाओं में सजदे इशारूं में सजदे निगाहूं में सजदे यहां और वहां खान काहूं पे सजदे ये कुबा परस्ती के पामाल सजदे मजारू पे जा जा के हर साल सजदे मजारू पे जाते हो बहरे सफारिश जो खुद सो चुके क्या सुनेंगे गुजारिश जो माईल बखाब अजल हो चुके हैं लहद में जो आराम से सो चुके हैं जो करवट बदलना नहीं जानते हैं उन्हें आप मुश्किल कुशा मानते हैं अरे कभी तो सोचा होता जिन्दा खुदा को जिन्दा रब को छोड़ कर मुर्दूं से उमीदे रखी हुई है बुतूं से तुझ को उमीदें खुदा से ना उमीदी मुझे बता तो सही और काफरी क्या है दुनिया पे फत्वे लगाता है बुतूं से उमीदें रखे हुए अल्ला रब लालमीन से मायूस हुआ खड़ा है इससे सिवा बड़ी काफरी और क्या होगी अल्ला रब लालमीन से उमीदें वाबस्ता कीजिये आज ये बड़ी बाबर कतरात है आएन मूं के नए के रब लालमीन ने वो शब कदर का जोहर इसी रात में छुपा रखाओ इन तबाँ ताक रातों को वही रात समझ कर गुजार दीजिए अपनी दोनों आखों से नदामत के दो अश्क वहा के रब लालमीन के आगे अपनी नदामत का इज़ार कर दीजिए अल्ला के हुजूर सजदारिद हो जाईए दामन पहला लीजिए हाथ उठा लीजिए अकेले रब लालमीन को पकारिये बीच में कोई वास्ता कोई वसीला कुछ ना डालिये रब लालमीन अपने कलाम पाक में फर्माता है काल रबकुम उदूनी अस्तजिब लकुम तुम्हारा दाता तुम्हारा पालनहार तुम्हारा रब तुमें कहता है उदूनी अस्तजिव लगं मुझे पुकारा करो मैं तुम्हारी दुआउं को सिर्फ सुनता ही लए अस्तजिव लगं मैं तुम्हारी दुआईं कुबूल करता हूँ इननल्दीन यस्तक्बिरूनान अबादती सयद खुनोन जहन्नम धाकिरी जो हमारी अبादत से हमारे सामने दुआ करने से इतराते हैं फखर करते हैं तकब्र करते हैं गुरूर करते हैं हम रबुलालमीन के सागे हम चोधरी होकर सरदार होकर रबुलालमीन के हागे हाथ उठाएं इसमें अपनी जिल्लत और हतक महसूस करते हैं रब लालमीन फर्माता है ऐसे लोगों को रोज कियामत जलील करके हम जहन्नम रसीद करेंगे अल्ला से मांग के तो देखो दामन पहला के तो देखो हाथ उठा के तो देखो उसके लुट्फ उ करम को आजमा के तो देखो अल्ला की रहमत कहती है मेरे बंदे मेरे दर्वाजे परा तो सही मेरे लुट्व करम को आजमा तो सही अपनी जबीने नियाज जुका तो सही अपना दुकडा मुझे सुना तो सही ऐए मेरे बंदे तेरे आने में देर हो सकती है मेरे राजी होने में हर्गे देर नहोगी क्यों गिले करता है के रब सुनता नहीं तूने मुझसे मांगा ही कब है अरे जो मांगने का तरीका है उस तरह मांगो दरे करीम से बंदे को क्या नहीं मिलता मांगने का सलीका आना चाहिए वो देने वाला खजानों का मालिक है सारे खजानों के कुझियां रबुलालमीन के पास हैं सारे खजानों का वो अकेला मालिक है अल्ला रबुलालमीन के सिवा कोई उसका मालिक नहीं कोई उसमें साजी नहीं कोई उसमें शरीक नहीं इस अकीदे के साथ आप रमजान गुजारिये इस अकीदे के साथ आज समे कदर गुजार के देख लीजिए इन्शालला रबुलालमीन तोहीद की बरकत से आपकी काया पलड देगा मौलियों के चक्कर में नाईए पीर फकीर के पास कुछ नहीं जो कुछ है रबुलालमीन के पास है अल्ला के हबीब रबुलालमीन से कहते है एलोहुलालमीन मैं तेरे दर का फकीर हूँ अल्ला रबुलालमीन फरमाता है अगर आप चाहें तो मदीने का ओहद पहार पूरे का पुरा आप के लिए सोना बना दू अल्ला के लिए कोई मुश्किल नहीं इजा अराद शेयन अई यकूल लगू कुन फयकून वो तो जब भी किसी अमर का इरादा कर लेता है उसे कहता है हो जा वो चीज फोरण वजूद में आ जाती है अल्ला के लिए कोई मुश्किल नहीं लेकिर रहमत आदम फर्माते हैं अल्ला नहीं मुझे ये ओद पहाड सौने का नहीं चाहिए मुझे इतना दे के अगर शाम को खाओ तो सुबो फिर तुझ से मांगना पड़े ताके तेरी दरबार में ये जो मांगने की आदत है मांगने की जो लज़त है ये कभी खतम नहो अल्ला से मांगा की जिये गिड़ गिड़ा के मांगा थी जी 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 बे उलाद है अल्लादे मांगी जी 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 तुम सारे के सारे अल्लह के दर के फकीर हैं उसमें क्या नबी, क्या वली, क्या सहाबा, क्या सुलहा, क्या फुकहा, क्या मुध्दिसीन, क्यामत तक जितनी कैनात है, सारी की सारी, अन्तुमुल्फुकराई लवा, अल्लह के दर के फकीर, अल्लह के आगे किसी की नहीं चलती, अल्लह की सब पर चलती है, सारी दुनिया उस کی مہتاج ہے وہ کسی کا مہتاج نہیں ساری کائنات کو اس کی ضرورت ہے اس کو کسی کی ضرورت ہے کسی کی ضرورت نہیں میرے بھائی اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ رب العالمین مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق تعاف فرمائے میں نے جو وقت ذہن میں سوچا تھا وہ الحمدللہ پورا ہو گیا ہے اللہ رب العالمین ہم سب کو عمل کی توفیق تعاف فرمائے आखर दावाना अनलहम्दिल्ल्ह रब्लादम